दोस्तों, आज के समय में जब सरकारी कंपनियां बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, याद करना होगा एक जमाना था इन सरकारी कंपनियों को जानबूझकर कमजोर बनाया गया। जब ममता बनर्जी बनी थी रेल मंत्री तो उन्होंने पहला निर्णय लिया था कि रेलवे में कैटरिंग का काम ना सिर्फ IRCTC बल्कि प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर भी करेंगे। तब बहाना बनाया गया था फूड क्वालिटी को बढ़ाना। फूड क्वालिटी में तो कोई सुधार नहीं आया महाशय, किंतु पॉलिटिकल पार्टियों के दफ्तर में चंदा और चांदनी दोनों पहुंचा दी जाती थी। परिणाम स्वरूप IRCTC जैसी कंपनी Share Market में धूल चाटती रहती थी, क्योंकि उनका धंधा दिन दहाड़े उनसे छीना जाता था। लेकिन दोस्तों, अब आप देख लीजिए, IRCTC जिसका कोर बिजनेस है रेलवे में कैटरिंग करने का, वो अब एक्सपेंड कर रही है। जो उनका मेन बिजनेस है वो जस का तस है, साथ में ये विस्तार कर रही हैं। तो सवाल है कहाँ जा रहे हैं भाई साहब? Department of telecommunication, defence ministry, BSF, CRPF के साथ इनके एग्रीमेंट हुए हैं ताकि कैटरिंग सर्विसेज इनको भी मुहैया की जा सके। अभी भी बीएसएफ और सीआरपीएफ कैटरिंग लेते होंगे, परंतु वो आती होगी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर से। स्वाभाविक है भ्रष्टाचार हो सकता है वहां पर, किंतु IRCTC के आने से ना सिर्फ उसका धंधा बढ़ेगा, वो तो होगा ही होगा, साथ में सरकार का पैसा भी बचेगा। सरकार का पैसा सरकार के पास रहेगा, कंपनी का धंधा बढ़ेगा। इस उम्मीद से आप देख लीजिए IRCTC का शेयर अपने बावन सप्ताह के सर्वोच्च स्तर पर खड़ा हुआ है, और वो भी कब, जबकि काफी लंबे समय से IRCTC का शेयर परफॉर्म नहीं कर रहा था। तो पॉइंट यह है कि Modi जी हर कंपनी की जो कमजोरी है उसको दूर कर रहे हैं ताकि उसका धंधा बढ़े। शेयर तो बढ़ना फिर स्वाभाविक घटनाक्रम हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पर IRCTC से जुड़ा हुआ ये अच्छा घटनाक्रम है, किंतु हम खरीदने बेचने की आपको राय टिप अथवा रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं। ये कंपनी थोड़ा महंगे वैल्यूएशन पर मिलती है। कारण यह है कि ये मोनोपोली बिजनेस है, रेलवे के टिकट बुकिंग का पूरा काम ये देखते हैं, तो ये वैल्यूएशन एक हद तक वाजिब भी है। और अब तो ये नीचे आ गया, लेकिन पहले ये बहुत अनाप शनाप दाम पर हुआ करता था, तब हमने कई बार इसका विरोध भी किया था। लेकिन अब दाम भी नीचे हैं, कंपनी की स्ट्रेटजी भी सही हो रही है, तो डिस्कस करना बहुत जरूरी था।
तो।
मझगांव डॉक्स हो, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स हो या आईटी स्टॉक्स हो, भारतीय प्रगति से आपको प्रॉफिट मिलना चाहिए, किंतु वो प्राप्त करने के लिए एफडी बनवाने से काम नहीं चलेगा। आपको कुछ हुनर, कलाएं सीखनी होगी, इसलिए ध्यान रखिएगा। अगले सत्रह दिनों के बाद हमारे तीनों आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स की फीस डबल डबल होने जा रही है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आप अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।